हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ममता और आप देख रहे हैं Mamta Information. आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूं Rice facial फेसियल और वो भी सिर्फ 10 मिनट, एकदम पार्लर जैसा निखार।
सकते हैं आप
और इस समय तो राखी और सारे फेस्टिवल आ रहे हैं, तो अगर आपके पास टाइम भी नहीं है और फिर लॉकडाउन में कौन इतना पैसा खर्च करना चाहेगा कि बाहर से जाके इतने सारी बताऊंगी, ऐसे ऐसे फेशियल लेके आऊँगी और वो भी बहुत ही सस्ती और बहुत ही हज़ार की फेशियल पैक भी इतने ज़्यादा असर नहीं करेंगे जितना मैं घर की फेशियल से बताऊंगी।
ऐसा टिप फेशियल बना एक हज़ार किफ़ायत
तो आप लेकिन हाँ, इसको फॉलो ज़रूर करिएगा। आप जैसा मैं बोलती हूँ, जो जो फेशियल मैं कर रही हूँ आप ज़रूर करिएगा, तो ही अब मैं तो ही अच्छा असर लगाने।
आपको दिखेगा।
मेरे कहने से आप बिल्कुल मत जाइएगा, आप पहले यूज करिएगा फिर देखिएगा, तो आप खुद आप खुद ही आपको लगेगा कि ये मेरी पहले वाली स्किन है कि नहीं है।
का ऐसा
बताया आप चावल अच्छे से ढेर सारा पीस के रख लीजिए। मैं बहुत टॉपिक लेके आऊंगी चावल पे ही, सिर्फ अच्छी अच्छी चीज़ें बताऊंगी, मतलब बहुत सारी चीज़ें बताऊंगी, स्किन को अच्छा निखार सकेंगे, एकदम ग्लास स्किन बना सकेंगे।
अच्छे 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 अपने जो घर बैठे
तो अभी ज़्यादा बातें नहीं करते, चलिए देख लेते हैं कैसे मैं बना रही हूँ, बनाते हैं फेशियल।
मैंने कच्चा दूध लिया था, कच्चे दूध में रात भर दो चम्मच के करीब चावल मैंने इसको रात भर भिगा लिया कच्चे दूध में। ये देखिए कुछ ऐसा हो गया। फिर मैंने एक तरफ नॉर्मल पानी में भी इसको भिगा लिया था। जो मैंने कच्चे दूध को रात भर भिगाया था चावल के साथ, तो उसको मैंने देखिए पीस लिया, एकदम बारीक पीस लिया है इसको। फिर मैं इसको दो पार्ट में डिवाइड करूँगी, एक पार्ट से मैं स्क्रब बनाऊँगी, एक पार्ट से पैक बनाऊँगी या मसाज क्रीम जो भी कह लीजिए आप। फिर इसमें मैं हनी डालूँगी, जो स्क्रब बनाया, आपके पास हनी नहीं है तो आप कोई सा भी ऑयल डाल सकते हैं। हनी के बाद मैं इसमें आटा डालूंगी, गेहूं का आटा डालूंगी। गेहूं के आटा में वाइटनिंग प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा पाई जाती है। अगर आप चाहे तो आपकी स्किन ऑयली है तो बेसन भी डाल सकते हैं, बेसन भी अच्छा है, आप चाहे तो दोनों डाल सकते हैं, हाफ हाफ स्पून। अगर फिर मैं इसमें क्रीम बना रही हूँ, जो पैक बनाना है उसमें मैंने जो हाफ करके निकाला था एक तरफ, उसमें मैं एलोवेरा डाल दे रही हूँ। आप चाहे तो कोई सा तेल, विटामिन ई, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी एलोवेरा ही डालें। और इसको अच्छे से फेंट लें, इतना ऐसे फेंट लें जिस तरह देखिए ऐसे हो जाए एकदम फ्लफी सा, ऐसे आपको फेंट लेना है इसको। ये देखिए कितना फ्लफी सा हो गया ये। फिर मैंने अपने चेहरे को गुनगुने वाटर से, गुनगुने पानी से अच्छे से फेस वॉश से क्लीन कर लिया है। गुनगुने पानी से क्लीन करेंगे तो मसाज करते हैं तो जितनी भी डेड स्किन होती है वो निकल जाती है। फिर मैं एक बार और क्लीन करूँगी रॉ मिल्क से। रॉ मिल्क आपकी स्किन के लिए आपको पता ही है दूध कितना किफ़ायती होता है। रॉ मिल्क मतलब कच्चा दूध उससे भी ज़्यादा किफ़ायती होता है, बहुत इफ़ेक्टिव होता है। अगर आपके पास अभी अवेलेबल नहीं है तो आपने जो चावल भिगाया था रात भर पानी में, उस पानी से भी आप क्लीन कर सकते हैं। उस वो भी उससे उतना ही किफ़ायती जितना कि वो। फिर नहीं है आपके पास तो रोज़ वाटर से भी रुई में डैप करके क्लीन करिएगा। फिर हम चलिए अच्छे से स्क्रब कर लेते हैं। स्क्रब में अच्छे से पूरे चेहरे में लगाऊंगी, आप चाहे तो गर्दन में, हाथ में, कहीं भी लगा के इसको स्क्रब कर लीजिए। ये केस में कोई केमिकल वगैरह नहीं है, तो ये बाज़ार का जो स्क्रब आता है उससे भी ज़्यादा किफ़ायती है। और जो मैंने इसमें चावल को रात भर दूध में भिगाया था, उसको जो पीस लिया है, उससे ऐसा माइंडली स्क्रब होगा इतना अच्छे से डेड स्किन जो होती है निकल जाएगी, जिसके दाने छोटे छोटे रहते हैं चावल के, उससे एकदम अच्छे से क्लीन हो जाएगा। तो देखिए मैंने अपने चेहरा पानी से धो लिया है, नॉर्मल पानी से, और मेरा स्किन अभी बहुत ही सॉफ्ट फील हो रही है, बहुत ही सॉफ्ट। फिर मैं इसमें चलाऊँगी अपना पैक लगाऊँगी जो मैंने बनाया था, तो वो पैक अच्छे से मैं लगा लूँगी। बचता है, आप चाहें तो गले में, हाथ में, नकल्स में, जो नकल्स उंगलियाँ काली पड़ जाती है वहाँ पे लगा लीजिए, स्क्रब भी कर सकते हैं। तो अब इसको मैं दस मिनट रखूँगी। दस मिनट देखिए ऐसा सूख चुका है, सेमी ड्राई हुआ, ज़्यादा ड्राई नहीं हुआ है। फिर मैं इसको ऐसे ही स्क्रब करके निकाल लूँगी। स्क्रब करने से जितनी भी डेड स्किन होती है वो निकल जाती है। फिर देखिए मैंने नॉर्मल वाटर से धो लिया है। अब मैं अब मैं इसमें रोज़ वाटर स्प्रे करूँगी अपने चेहरे पे और डैब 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 करके इसे सुखा लूँगी। और मैं अब अपना फेवरेट ग्लोज ग्लो सीरम लगाऊँगी। अगर आपके पास नहीं है तो घबराने की कोई बात नहीं, मैं एलोवेरा भी लगा के दिखाऊँगी। एलोवेरा भी उतना ही किफ़ायती है। इसको अच्छे से लगा लीजिए, जब तक अपना ये एलोवेरा पूरे स्किन में सोख ना लीजिए तब तक आप इसको अच्छे से मसाज करिएगा। आपके पास नहीं है तो कोई सा ऑयल भी ले सकते हैं या आप विटामिन ई की कैप्सूल भी ले सकते हैं। तो देखिए मेरा स्किन अभी बहुत ही सॉफ्ट हो चुकी है, बहुत
कहने पे भी मत जाइए, मैं एक बार फिर कहूँगी, लेकिन आप ट्राई ज़रूर करेगा तो ही आपको पता है।
करे समय चलेगा तो
एकदम वायरल कर दीजिए मेरे इस वीडियो, मेरे वीडियो को, तो मुझे पता चलना चाहिए हाँ सबको पसंद में आ रही है, सब चीज़ें मैं कर रही हूँ, सबको मेरे अंदर भी थोड़ी मतलब हिम्मत आनी चाहिए, थोड़ी मोटिवेशन आनी चाहिए, ऐसा कुछ करिए। प्लीज़ Subscribe करिएगा मेरे चैनल को, मेरे वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, लाइक और शेयर जरूर करें, अपने फ्रेंडों में शेयर करें ताकि सब सभी ये वीडियो देखे और लो करती है। आजकल तो सारी चीज़ों में केमिकल वगैरह होते तो ये सब बहुत ही नुकसान होते हैं हमारी स्किन के लिए।
सबको।
तो नेचुरल चीज़ लगाएं, नेचुरल रहें, तो नेचुरल के साथ जुड़े रहें और मेरे चैनल को Subscribe करें।